नमस्कार आप सुन रहे हैं दबॉलीवुट रेडियो और मैं हूँ आपके साथ आकाश दोस्तों आज के इस पॉटकास्ट में बात राजेश खन्ना के उस दौर की जब उन्होंने अपना टैलेंट हंट शो जीता था और एक ऐसा शो जिसने आगे चलकर हिंदी फिल्म इंड़स्टी को पहला सुपरिश्टार दिया सुबह जल्दी उठने की आदत जतिन को बच्पन से ही नहीं थी जतिन यानि के राजेश खन्ना लेकिन आज की सुबह कुछ खास थी तैयार होकर वो तैस समय पर टाइमस ओफ इंडिया के दफ्तर पहुँच गया और यहीं से फिल्म फिर मैगजीन भी प्रकाशित होती थी आज कई मशूर निर्माता टैलेंट हंट में चुने गए प्रतियोगियों का इम्तिहान लेने वाले थे जूरी में बैठे फिल्मकारों के सामने इन प्रतियोगियों को जिस स्क्रिप्ट पर पफॉर्म करना था वो उन्हें पहले ही दे दी गई थी हर प्रतियोगि अपनी अपनी स्क्रिप्ट हाथ में लेकर पूरी शिद्दत के साथ तैयारी में जुटा हुआ था जतिन को जो स्क्रिप्ट दी गई थी उसके मताबिक उसे एक सीन करना था जिसमें हीरो अपनी मा को बताता है कि उसे एक नाचने वाली से प्यार हो गया है और वो उससे शादी करना चाहता है नजाने क्यूँ जतीने से स्क्रिप्ट और डायलॉक्स को पढ़कर कुछ परिशान सा हो गया उसने डायलॉक्स याद करने की कोशिश की लेकिन कर नहीं पाया आखिरकार उसकी बारी आ गई और उसे एक बड़े से हॉल में बुलाया गया और जैसे ही वो वहाँ पर पहुँचा उसके सामने वो चेहरे थे जिन से मिलने के लिए वो उनके दफ्तरों के बाहर घंटों इंतजार कर चुका था लेकिन मुलाकात नहीं हुई थी आज बी आर चोपडा, शक्ती सामन्त, जीपी सिप्पी जैसे जाने माने लोग उसका इंतजार कर रहे थे सालों बाद उन लम्हों का बड़े ही फिल्मी अंदाज में खाका खींचते हुए राजेश खन्ना एक इंटर्व्यू में कहते हैं और रचानक से मेरे सामने 12-13 बेहद गंभीर लगने वाले लोग थे कोई हिल तक नहीं रहा था, गहरी खामोशी चाई हुई थी और ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी फाइरिंग स्कॉाइट के सदस्य हैं जो अपने शेकार को घात लगा कर देख रहे हैं वो सारे लोग टेबल की एक तरफ लाइन से बैठे थे जतिन दूसरी तरफ बैठ गया और उन्होंने कहा कि हमने आपको एक डायलॉग भीजा है, वो याद किया आपने जवाब देने से पहले जतिन ने कुछ पल सोचा डायलॉग तो याद है लेकिन ये जो डायलॉग है या आपने नहीं बताया कि इसका करेक्टराइजेशन क्या है कि ये हीरो जो है, वो अपनी मा को बताता है कि मैं एक नाचने वाली से शादी करना चाहता हूँ और इसको तेरे घर की बहु बनाना चाहता हूँ इस स्क्रिप्ट में नमा का करदार बताया गया है नहीं हीरो का हीरो अमीर है, गरीब है, मासक्त है, कड़क है, नरम है, मिडल क्लास है, आदमी पढ़ा लिखा है या नपढ़ है जतिन ने ये सवाल अपने थेटर के अनुभव के अधार पर पूछे थे लेकिन निर्देशक बियार चोप्रा को शायद लगा कि ये लड़का बातों से इंप्रेस करके बनने की कोशिश कर रहा है वो जतिन से बोले क्या आप थेटर से हो, जतिन ने कहा, हाँ जी बियार चोप्रा साब बोले, ठीक है, अच्छा है, चलो तुम को ये अपना ही डायलॉग सुनाओ जतिन ने शायद ऐसे जवाब की उमीद नहीं की थी उनकी बात सुनक अचानक जतिन के पसीने छूटने लगे उसके समझ में नहीं आ रहा था कि ऐसा कौन सा डायलॉग बोल कर दिखाए जिससे सामने बैठे लोग खुश हो जाएं सारे लोग अपनी नजरें उस पर जमाए बैठे थे उसने अपनी आँखें बंद कर ली, तेटर में बिताए हुए पिछले कुछ साल हल्ट होकर हर नाकामी उसके जहन में घूमने लगी ऐसा कौन सा डायलॉग है जिसकी तैयारी उसने सबसे ज़ादा की थी जहन में जैसे सैक्नो डायलॉग एक साथ गुजने लगे फिर अचानक गुज मध्धम पढ़ने लगी और एक पुराना डायलॉग साफ साफ सुनाई देने लगा लफ्स दिमाग में जैसे प्रिंट होने लगे उसने आखें खोली और वो लफ्स पूरे जजबात के साथ होटों से फूट पड़े उसपल के बारे में जतिन बात के दिनों में एक इंटर्वू में बताते हैं कि तोप के गुले की तरह मुझे अपने जहन में एक आवाज फूटती हुई महसूस हुई मुझे अपने आवाज कुछ ऐसे साफ सुनाई दे रही थी जैसे धनी जहाडियों में से कोई इंजन धरढ़ाता हुआ आगे बढ़ रहा हूँ हाँ मैं एक कलाकार हूँ क्या करोगे मेरी कहानी सुनकर हाँ मेरा संघर्ष बेहद मुश्किल कठिन था मेरा चेहरा उतना ही बतसूरत है जितने मेरे खौब खुबसूरत हाँ मैं एक कलाकार हूँ ये डायलोग था और ये लवज शायद उसके हूंटों से नहीं सीधे दिल से निकले थे और जिस शिद्दत के साथ उसने ये बेहद लंबा डायलोग बुला था उन जजबात को वहाँ बैठे जियूरी के हर सदस से ने महसूस किया हाँ मैं एक कलाकार हूँ एक पुराने नाटक का ये ही वो डायलोग था जिसने जतिन के फिल्मी करियर की नीव रख दी सालों बाद भी ये बात बताते वक्त राजेश खन्ना किसी बच्चे के तरह उतसाहित हो जाते हैं वो बारा तेरा एक इंटरिवू में कहते हैं कि वो बारा तेरा गंभीर से देखने वाले बड़े टफ लोग थे यूनाइटेड परडूसर्स और फिल्म फेर के एडिटर मगर यहां एक पल पहले तक गहरी खामोशी चाही थी मेरे डायलॉग के बाद उस फाइरिंग स्कॉाइट ने टालिया मजानी शुरू कर दी जीत सामने थी वो खामोश ख़ड़ा था बिल्कुल इस तब्द यह हकीकत है या उसके मन का भ्रहम फिर सामने बैठे लोगों की मस्कỏहट में जतिन को उसके सवाल का जवाब मिल गया उस जीवरी के सदस्यों में से एक वरिष्ट नर्माता नर्देशक जेउम परकाष बात के दिनों में बताते हैं कि उसको चुनने वाले लोगों में से मैं भी एक था उसने कमाल की स्पीच दी थी और एकदम से हम सब का रियक्शन था कि इसको चुन लेते हैं वो काफी लंबा परफॉर्मेंस भी था और उसे देखकर हमें एकदम से लगा कि उसके अंदर वो प्रतिवा है जो एक इमोशनल एक्टर में होनी चाहिए उसने पैनल के सभी सदस्यों का दिल जीत लिया हमें अपने सेलेक्शन पर हमेशा गर्व भी रहा क्यूंकि हमने सुपर इस्टार चुना था और फिर अगले साल यानि कि साल 1966 में एक और मैगजीन के टेलेंट हंट में फिल्मी दुनिया में अपनी किस्मत आजबाने के लिए फिर से हजारों नौजवानों ने फॉर्म भरे इन में से एक अमिता बच्चन नाम का नौजवान भी था अमिता बच्चन को इस टेलेंट हंट में चुना नहीं गया सुनते रहे दे बॉलिवूट रेडियो सुनता है सारा इंडिया